नमस्कार साथियों, आप सभी का SAMTA EDUCATION TRUST पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं विकास शर्मा, आपका मैथ्स एजुकेटर। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी एक सीरीज यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है। कौन सा टॉपिक की सीरीज खत्म हो गई है? हमारी सिंपल इंटरेस्ट खत्म हो चुका है और आज हम शुरू करने वाले हैं कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में। तो चर्चा करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में। कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट किस तरीके से सॉल्व होता है, लोगों को इसमें डर बहुत लगता है तो इसके क्या मेथड होते हैं सॉल्व करने के, उन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। पूरा वीडियो देखिएगा, अपने दोस्तों, यारों, मित्रों सभी तक इस बात को पहुंचाइएगा कि यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई मिल रही है, वो भी डिटेल में, जिसके लिए आप बहुत सारे पैसे खर्च करते हो वो सारी चीज़ें आपको फ्री में अवेलेबल हो रही हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट की। सर, कंपाउंड इंटरेस्ट हमारा सिंपल इंटरेस्ट जैसे होता है, सिंपल इंटरेस्ट हमारा एक प्लस के फॉर्म में चलता हुआ चला जाता है। जैसे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, समझिएगा बड़े ध्यान। मैं आपको बताऊं यहां पर कि एक होता है सिंपल इंटरेस्ट। मैं आपके लिए कलर दूसरा ले लेता हूं जो कि आपको दिख नहीं रहा है इस पर। मैं कलर दूसरा लेता हूं और आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, एक होता है हमारा सिंपल इंटरेस्ट। अब सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखिए, सिंपल इंटरेस्ट जो होता है वो होता है P into R into T upon hundred. यही तो होता है सिंपल, यही होता है सिंपल सा हमारा एस आई। लेकिन सी आई का फॉर्मूला क्या होता है और सी आई में क्या डिफरेंस हो जाता है? सी आई इक्वल टू हमारा होता है अमाउंट इक्वल टू फॉर्मूला होता है P one plus R upon hundred is to power T, और टी फोर टाइम होता है। तो देखिए, बड़े ध्यान से सुनिएगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा। यहां पर मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जैसे अगर मैं यहां पर आपको टी की वैल्यू यहां पर अगर मैं आपके सामने थ्री रख दूं, बड़े ध्यान से सुनना, जैसे अगर मैं एस आई के फॉर्म की बात करूं आपके सामने और मैं तीन साल की बात करूं तो ये सिंपल हमारा क्या हो जाएगा, three into P into R upon hundred, कोई समस्या नहीं। लेकिन इसी चीज को अगर मैं सी आई में बात करना चाहूं तो यहां पर हमारा अमाउंट सीधा सीधा क्या बन जाएगा, P into one plus R upon hundred और इसकी पावर तीन हो जाएगा। तो ये कैसे लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा P into one plus R upon hundred into one plus R upon hundred into one plus R upon hundred. तो यहां पर हमारा चलता है मल्टीप्लाई के फॉर्म में और यहां पर चलता है हमारा प्लस के फॉर्म में। इसमें आपको कोई भी समस्या नहीं होगी, इतने में आपको कोई भी समस्या यहां तक नहीं होगी। ओके, चलिए चीजों को डिटेल में समझेंगे, आगे चल के समझते हैं चीजों को। सबसे पहले देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर तीन चीजें आपको देखने को मिलती हैं। पहली आपको मिलती है प्रिंसिपल। पहली चीज आपको क्या देखने को मिलती है? प्रिंसिपल देखने को मिलती है। प्रिंसिपल क्या होता है? जितना अमाउंट आप लेते हो, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं मूलधन, जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं? मूलधन बोलते हैं। जो हमारा मूलधन होता है कि जितना धन आप किसी से उधार लेते हो या किसी को उधार देते हो, that is called principal. Okay, rate of interest हमारा क्या होता है? जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे कहा जाएगा कि जैसे कहा गया मान लो आर परसेंट पर एनम, इस हिसाब से लिया जा रहा है, फाइव परसेंट पर एनम इस हिसाब से लिया जा रहा है, टेन परसेंट पर हाफ ईयर इस हिसाब से लिया जा रहा है, ट्वेंटी परसेंट पर क्वार्टर ईयर इस तरीके से लिया जा रहा है। यानी कि इस तरीके से आपको दिया जाता है। कोई कहेगा कि आपको मैंने जो प्रिंसिपल दिया है उस पर मैं फाइव परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट लगाऊंगा, या टेन परसेंट पर हाफ ईयर के हिसाब से इंटरेस्ट लगाऊंगा, या ट्वेंटी परसेंट पर क्वार्टर के हिसाब से इंटरेस्ट लगाऊंगा, तो ये हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है। तो एक्चुअल में रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है? सौ रुपए पर, सौ रुपए पर मिलने वाला एसआई, सौ रुपए पर एक साल में मिलने वाला जो एसआई होता है वही हमारा क्या होता है? रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। वही हमारा क्या होता है? रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो आर अगर मिलेगा यहां पर तो आर परसेंट बराबर हम क्या लिखेंगे? आर अपॉन हंड्रेड लिखेंगे। इसका मतलब होगा कि सौ रुपए पर एक साल में एस I R मिलेगा, सो हमारा rate of percent R percent. Five percent का मतलब होगा कि सौ रुपए पर एक साल के अंदर आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो फाइव मिलेगा, that is called five percent of the interest rate of this condition. Okay, कोई समस्या आपको यहां तक नहीं होगी, ठीक है। अमाउंट क्या होता है? अमाउंट इक्वल टू हमारा होता है यहां पर प्रिंसिपल प्लस प्रिंसिपल प्लस, यानी कि amount equal to principal plus C I, यानी कि ये चीज मैंने आपको एसआई में भी समझाई थी कि प्रिंसिपल के अंदर अगर आपने इंटरेस्ट को ऐड कर दिया तो वो हमारा अमाउंट बन जाएगा, और अमाउंट को हम क्या बोलते हैं हिंदी में? हम बोलते हैं मिश्र धन। क्या बोलते हैं हम इसको? मिश्र धन बोलते हैं, मिश्र धन बोलते हैं। धन में मिश्र कर दीजिए, मिक्स कर दीजिए आप इंटरेस्ट को। ओके, तो यहां तक चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, कोई समस्या आपको यहां तक नहीं होगी। मेरे फोटो से अगर ये छिप रहा है तो मैं आपको हटा देता हूं, अब चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। यहां तक अगर आपको कोई समस्या हो तो बताइए, मैं फिर से रिपीट कर देता हूं आपके सामने। मैंने क्या कहा आपके सामने कि प्रिंसिपल अगर एक हजार है, रेट टेन परसेंट है आपकी, टाइम थ्री ईयर दिया गया है, तो आपको अगर इसमें ट्री मेथड लगाना है तो कैसे लगाओगे? तो एक हजार पे पहली साल का आपका वन बाई टेन से कितना आ जाएगा? सौ आ जाएगा।
एक हज़ार का फिर दूसरी साल का वन बाई टेन से फिर से सौ आ जाएगा, और लेकिन इस सौ के ऊपर वन बाई टेन से दस मिलेगा, और इसके ऊपर वन बाई टेन से तीसरी साल पे एक हज़ार पे तो सौ मिलेगा, लेकिन इन दो सौ पे कितना मिलेगा, दस दस, और इस दस पे कितना मिलेगा, एक मिलेगा। यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होगी। तो सी आई हमारा कितना निकल कर आ गया, सी आई हमारा निकल के आ गया तीन सौ इकतीस, तो अमाउंट हमारा कितना हो गया तेरह सौ इकतीस, अमाउंट हमारा कितना हो गया तेरह सौ इकतीस। ओके, कोई समस्या नहीं। चलिए ये चीज समझ में आ गई आपको। अब मैं बात करता हूं यहां पर भाई इफेक्टिव रेट परसेंट मेथड क्या होता है, इफेक्टिव रेट परसेंटेज मेथड क्या होता है उसको समझ लेते हैं। देखिए, देखो सर, इसको हटाते हैं, ट्री मेथड को आपने समझ लिया। अभी और भी एग्जाम्पल लेंगे, फिर बताएंगे कहां कौन सा मेथड हमारा फेल होता जाता है, कब कौन सा मेथड हमको लगाना होता है, सारी चीजें आपको यहां पर क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, देखो अब इसके बाद देखिए, अगर मैं टाइम को यहां पर दो साल कर देता हूं, टाइम को अगर मैं कितना कर देता हूं, टू ईयर कर देता हूं, और फिर मैं इसमें लगाता हूं effective rate percent, two year करके मैं इफेक्टिव रेट परसेंट लगाता हूं, तो देखिए कैसे होगा सॉल्व। बड़े ध्यान से सुनिएगा आप लोग, क्या होता है इफेक्टिव रेट परसेंट। जैसे आपके पास टेन परसेंट दिया गया है, मैं इसका इफेक्टिव रेट निकालता हूं। जैसे अगर ऐसा ही होता और टेन परसेंट के हिसाब से दो साल का इफेक्टिव रेट बीस परसेंट बन जाता सीधा सीधा, तीन साल का तीस परसेंट बन जाता सीधा सीधा, इसके बाद चार साल का चालीस परसेंट बन जाता सीधा सीधा, पांच साल का पचास परसेंट बन जाता सीधा सीधा। लेकिन यहां पर बात हमारी कौन सी हो रही है, हमारी बात हो रही है सी आई की। तो सी आई की जब बात होती है तो इफेक्टिव रेट परसेंट कैसे निकलता है, देखो दो साल की बात हो रही है तो हम लगाएंगे इसमें फॉर्मूला कौन सा, X plus Y plus X into Y upon hundred percent. तो देखो x की वैल्यू टेन है, y की वैल्यू भी टेन है, क्योंकि दोनों साल के लिए दस दस ही लग रहा है, और ten into ten upon hundred solve करने पर बनेगा इक्कीस परसेंट। तो इफेक्टिव रेट परसेंट इक्कीस परसेंट आ गई हमारे पास। ठीक है, तो देखो प्रिंसिपल अपने आप में कितना होता है, सौ परसेंट होता है, सी आई कितना निकल के आ गया, इक्कीस परसेंट आ गया, तो अमाउंट कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस परसेंट हो गया। सौ परसेंट की वैल्यू कितनी दी गई है, एक हजार, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहां से निकल के दस, तो एक सौ इक्कीस परसेंट की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, बारह सौ दस। यहां से अमाउंट कितना निकल कर आ गया हमारा, बारह सौ दस। एक ये तरीका आपका हो गया।
एक ये तरीका निकल कर आ गया सामने, ठीक है, बात समझ में आ गई कि नहीं? फिर से एक बार समझाता हूं आपको, चीजों को समझने की कोशिश करिएगा। देखो अब मैं यहां पर ले लेता हूं, रेट को कर देता हूं ट्वेंटी परसेंट, रेट को ट्वेंटी परसेंट कर देता हूं, फिर इफेक्टिव रेट परसेंट से निकालने की कोशिश करता हूं। देखो, और कुछ इफेक्टिव रेट परसेंट आपको याद भी रखने होंगे, जिससे कि हमारी ये पेपर में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करने में। डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं ये हमारी। देखिए मैं यहां पर ले लेता हूं इसको ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट। अब देखो, अब ट्वेंटी परसेंट का इफेक्टिव रेट परसेंट हमारा कितना बनेगा, देखिए twenty plus twenty into twenty into twenty divided by hundred, now it becomes forty four percent. अब सौ परसेंट प्रिंसिपल है, फोर्टी फोर परसेंट सी आई आ गया, तो हमको अमाउंट निकालना है, तो अमाउंट कितने परसेंट होगा, एक सौ चवालीस परसेंट। तो सौ परसेंट की वैल्यू हमारे पास कितनी दी गई है, एक हजार, एक परसेंट इक्वल टू दस, तो एक सौ चवालीस परसेंट इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, वन फोर फोर जीरो, चौदह सौ चालीस आ गया। और सी आई अगर निकालना होता तो कितना आ जाता, चार सौ दस, चार सौ चालीस आ जाता सीधा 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 चवालीस परसेंट सी आई आ रहा है, तो ये हो गया इफेक्टिव रेट परसेंट। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको, कोई समस्या नहीं होगी यहां तक। ठीक है, अब देखो ये चीज समझ में आ गई आपको। अब मैं यहां पर आपको दिखाता हूं कोड मेथड क्या होता है। कोड मेथड कुछ लोग पढ़ाते हैं इसको, इसलिए मैंने लिख लिया, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है। कोड मेथड एक्चुअली इसी से निकल कर आता है, जो ट्री मेथड होता है उसी से। देखिए ट्वेंटी परसेंट का टू ईयर के लिए निकालना है मुझे कोड मेथड से, तो दो साल का कोड मेथड क्या होता है, देखो टू ईयर का कोड होता है हमारा, देखो क्या होता है, टू और वन। थ्री ईयर का कोड क्या होगा हमारा, तीन है तो तीन लगा दो यहां और इन दोनों को जोड़ दो तो थ्री आ गया और लास्ट में वन लिख दो। फोर ईयर का कोड क्या होगा, फोर लिख दो, इन दोनों को जोड़ो सिक्स आ गया, इन दोनों को जोड़ो फोर आ गया, लास्ट में वन लिख दो। फाइव ईयर का कोड क्या हो जाएगा, फाइव लिख दो, इन दोनों को जोड़ो टेन, इन दोनों को जोड़ो अगेन टेन, फोर और वन को जोड़ो फाइव और लास्ट में वन। सिक्स ईयर का कोड क्या होगा, सिक्स लिखो, इन दोनों को जोड़ो पंद्रह, इन दोनों को जोड़ो बीस, इन दोनों को जोड़ो पंद्रह, इन दोनों को जोड़ो सिक्स और वन। इस तरीके से ये चलता हुआ चला जाएगा, ये कोड होता है। तो मुझे दो साल के कोड से मतलब है, अभी अभी मैं दो साल के कोड को लेता हूं, समझाता हूं आपको। देखो ये लिख लेना आप कोड, अगर आप लोगों को चाहिए तो लिख लेना इसको, ठीक है। मैं हटा रहा हूं इसको अब यहां से। देखो।
बड़े ध्यान से सुनिएगा, है ना। अब दो साल पे देखो कैसे सॉल्व करेंगे। प्रिंसिपल मेरे पास एक हज़ार है, एक हज़ार का बीस परसेंट निकालो और इसके नीचे लिख दो आप। एक हज़ार का बीस परसेंट कितना निकलेगा हमारा, दो सौ, ठीक है। फिर से अगेन आप दो सौ का बीस परसेंट निकालो तो दो सौ का बीस परसेंट कितना निकलेगा, चालीस, ठीक है। यानी कि सबसे पहले मैंने एक हज़ार का कितना निकाला, बीस परसेंट निकाला, तो वो हमारा कितना बना, वो बना हमारा दो सौ। अब मैंने जो दो सौ बना उसका बीस परसेंट निकाला तो वो हमारा कितना बना, चालीस। अब ये जो दो लिखा हुआ है ना, इसका मल्टीप्लाई यहां कर दो, और जो वन लिखा हुआ है इसका मल्टीप्लाई यहां कर दो, दोनों को जोड़ दो, तो ये हमारा कितना बन गया, चार सौ चालीस। यही हमारा क्या आ गया, सी आई। अमाउंट निकालना है तो एक हज़ार में जोड़ दो तो अमाउंट आ जाएगा चौदह सौ चालीस, अमाउंट चौदह सौ चालीस। ये हो गया कोड मेथड। अच्छा लगा होगा बहुत, लेकिन आगे आपको समझ में आएगा कि कौन सा मेथड सच में अच्छा है। आगे आपको समझने आए, सॉरी, आगे आपको सच में समझ में आएगा कि कौन सा मेथड अच्छा है, कौन सा मेथड अच्छा नहीं है। ये बात समझ में आ गई आपको सभी को। अब हम आगे समझते हैं और आपको एक एक करके बताते रहेंगे कि कहाँ कौन सा मेथड हमारा लगना चाहिए, कैसे क्वेश्चन आए तो कौन सा मेथड यूज करें, कैसे क्वेश्चन आए तो कौन सा मेथड यूज करें। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। देखिए सॉल्व करते हैं इसको। Calculated compound interest on rupees forty thousand, यानी कि प्रिंसिपल हमारे पास कितना दिया गया, फोर्टी थाउजेंड दिया गया। रेट हमारे पास कितनी दी गई है, फाइव परसेंट दी गई है। टाइम कितना दिया गया है, दो साल। इसके लिए सबसे बढ़िया मेथड है इफेक्टिव रेट परसेंट वाला, और आपको निकालना क्या है, सी आई। सबसे बढ़िया मेथड है इफेक्टिव रेट परसेंट। वैसे तो आपको याद होना चाहिए इफेक्टिव रेट परसेंट इसका कि इसका जो दो साल का जब हमारे पास रेट होती है पांच परसेंट, तो इस, इसका टू ईयर का इफेक्टिव रेट परसेंट हमारा कितना होता है, ये होता है हमारा ten point two five percent. Okay, ये होता है। तो डायरेक्ट निकाल दो इसका चालीस हजार का ten point two five percent. देखो पॉइंट हटेगा तो दो जीरो और बढ़ जाएंगे, चार जीरो से चार जीरो कैंसिल हो गए, कितना आ गया चार हजार और पच्चीस इंटू चार यानी कि इकतालीस सौ। आंसर कितना निकल के आ गया, सी आई इक्वल टू इकतालीस सौ, यानी कि इसका आंसर हमारा हो गया इकतालीस सौ। बात समझ में आ गई। ये तो हो गया हमारा इफेक्टिव रेट परसेंट से बढ़िया तरीके से। अब दूसरा मेथड कौन सा होगा इसके लिए, अगर आप इसमें सक्सेसिव लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हो, इसमें तो सारे काम कर जाएंगे। देखो सक्सेसिव लगाना चाहो तो सक्सेसिव भी लगा सकते हो। देखिए सक्सेसिव से करते हैं इसको। देखो हमारे पास फोर्टी थाउजेंड दिया गया है, फाइव परसेंट इक्वल टू क्या होता है, वन बाई ट्वेंटी होता है ना, तो twenty one upon twenty, twenty one upon twenty, दो साल की बात हो रही है, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गए दो बार, चार से ये कैंसिल हो गया, ये सौ बचेगा, और ये हमारा कितना आ गया चार सौ इकतालीस। यहां पर देखिए सर सही आ रहा है ना, ये सौ आ गया, ये चार आ गया, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, तो ये हमारा चार हजार सौ आ गया निकल के, सॉरी चवालीस हजार सौ आ गया निकल के, ये हमारा अमाउंट निकला एक्चुअली में। प्रिंसिपल आपके पास कितना दिया गया है, ये दिया गया है आपके पास चालीस हजार, तो यहां से इकतालीस सौ हमारा क्या निकल कर आ गया, इकतालीस सौ हमारा निकल कर आ गया सी आई। कि सी आई बराबर हमारा क्या होता है, अमाउंट में से प्रिंसिपल को हटा दो। तो ये हो गया effective rate successive percent, effective rate percent देख लिया। अब ट्री मेथड देख लेते हैं, अब ट्री मेथड देख लेते हैं। देखो इसको एक बार फिर से समझ लो, ट्री मेथड देखो हमारे पास प्रिंसिपल है चालीस हजार, दो साल की बात हो रही तो पहली साल वन बाई ट्वेंटी से कितना बनेगा, दो हजार, दूसरी साल वन बाई ट्वेंटी से कितना बनेगा, दो हजार, और इसके ऊपर वन बाई ट्वेंटी से कितना बनेगा, सौ रुपए। कितना बन गया टोटल मिला के सी आई, इकतालीस सौ रुपए। ये सी आई आ गया। सी आई कितना निकल कर आ गया, इकतालीस सौ रुपए निकल कर आ गया हमारा सी आई। यहां पर अमाउंट निकालना हो तो आप क्या करो, इसमें चालीस हजार में जोड़ दो तो हमारा चवालीस हजार सौ निकल कर आ जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। ट्री मेथड भी हो गया आपका। कोड मेथड समझ लो, देखो कोड मेथड, दो साल का जो कोड होता है वो क्या होता है हमारा, टू वन होता है। चालीस हजार का सबसे पहले वन ट्वेंटी लिखो तो यहां पर लिख दो दो हजार, इसमें दो का मल्टीप्लाई, यही चीजें तो हो गई। देखो ये दो बार है तो दो बार मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस दो हजार का फिर से एक वन बाई ट्वेंटी सौ, तो यही चीजें तो आ रही हैं निकल के, घुमा फिरा के बातें कर दी गई हैं बस। इकतालीस सौ ये आ गया कोड मेथड से। ठीक है, कोई समस्या नहीं होगी आपको यहां तक। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। ये रहा क्वेश्चन नेक्स्ट, <clears throat> इसको करने की कोशिश करिए आप। लिखा हुआ है find compound interest for the third year on the rupees sixty thousand at five percent per annum when interest compounded annually. देखो प्रिंसिपल हमारे पास कितना दिया गया है, सिक्सटी थाउजेंड।
रेट हमारे पास कितनी दी गई है, फाइव परसेंट पर एनम, और टाइम कितना दिया गया है, थ्री ईयर। अब देखो, अब मैंने तीन साल का तो आपको इफेक्टिव रेट परसेंट निकालना बताया ही नहीं, तो कैसे निकालेंगे समझो बड़े ध्यान से। सबसे पहले मैं मेथड लगाता हूं इसके अंदर सक्सेसिव निकालना मुझे क्या है, सी आई। अगर मैं इसमें सक्सेसिव मेथड लगाता हूं तो देखो प्रिंसिपल मेरे पास सिक्सटी थाउजेंड है, five percent equal to twenty one upon twenty आ जाएगा। अभी तो समझाया आपको, इसका मतलब वन अपॉन ट्वेंटी होता है। इसको तीन बार लिखना है, इसको तीन बार लिखना है, एक दो तीन, एक दो तीन, खत्म। दो से इसको कैंसिल करो तो दो से हमारा ये कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। फिर टू से कैंसिल करो ये कितना आ जाएगा हमारा, फिफ्टीन आ जाएगा। अब ये टू बच गया। अब हमारा ये सॉल्व होके क्या बनेगा, फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी वन का square four four one into twenty one divided by two, ये बनेगा। ये हमारा क्या बन रहा है, ये अमाउंट बन रहा है। तो अमाउंट इक्वल टू क्या निकलेगा देखो, अब इसका मल्टीप्लाई करो तो फिफ्टीन का कर दो या तो ट्वेंटी वन का कर दो। तो सबसे पहले फिफ्टीन का वन में करते हैं तो फाइव आ गया, वन कैरी, साठ और वन कैरी सिक्स आ गया, साठ और six, six six one five into twenty one divided by two. फिर से मल्टीप्लाई करो, देखो ट्वेंटी वन का फाइव में करेंगे तो वन जीरो फाइव आएगा, फाइव आ गया, टेन कैरी बचेगा, थर्टी वन आ गया, वन थ्री कैरी बचा, ट्वेंटी वन इंटू सिक्स हमारा कितना हो जाएगा, एक सौ छब्बीस, और एक सौ छब्बीस में हमारा थ्री जोड़ देंगे तो एक सौ छब्बीस एक सौ उनतीस नाइन आ गया, तो हमारा बारह कैरी बचेगा। फिर से एक सौ छब्बीस में बारह जोड़ दोगे एक सौ अड़तीस बनेगा, तो ये हमारा आ गया अमाउंट। लेकिन इसमें हमारा सिक्सटी थाउजेंड क्या है, प्रिंसिपल है भाई, अमाउंट तो इतना आ गया, तो प्रिंसिपल हमारा कितना है, सिक्सटी थाउजेंड है, तो यहाँ लिखो ये सिक्सटी थाउजेंड, इसको हटाओ इसमें से five one nine eight, thirteen में से सिक्स चला जाएगा तो सर कितना बचेगा हमारे पास, सेवन। तो ये हमारा क्या आ गया निकल के सी आई। ये हो गया हमारा कौन सा मेथड, सक्सेसिव मेथड। यहाँ तक बात समझ में आ गई। सक्सेसिव मेथड में इतना समय लगा आपको, ठीक। अब देखो दूसरा मेथड आप करने की कोशिश करो जरा, दूसरा मेथड आप करने की कोशिश करो।
चलिए देखो दूसरा मेथड समझते हैं, इसका सेकंड मेथड क्या होगा, इसको हटा देते हैं, ठीक है, फिर दूसरा मेथड समझते हैं। अब हम आपको समझाते हैं यहां से effective rate percent, effective rate percent. देखो फाइव परसेंट लिखा हुआ है तो सबसे पहले तो टू ईयर का आपको पता है कितना निकलेगा, टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट। अब तीन साल का कैसे निकलेगा, तो देखो इसको एक मानो पूरा एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू को आप फिर से पांच परसेंट मानो। अब इसमें रख दो फिर से अगेन, तो ten point two five plus five plus ten point two five into five upon hundred, इसको सॉल्व करो, ये बनेगा fifteen point two five plus, इसको सॉल्व करो, पाँच और पाँच पच्चीस, पाँच और पाँच और दो दस और दो बारह, और ये five divided by hundred, point यहाँ ऑलरेडी लगाया तो ये पॉइंट यहाँ चला जाएगा, तो आ जाएगा one five two five plus point five one two five. इनको ऐड करेंगे तो कितना बनेगा हमारा, देखो ये बनेगा हमारा five two six seven point one five, ये बनेगा, ये बनेगा कि नहीं, fifteen point seven six two five बनेगा, ये बनेगा इफेक्टिव रेट परसेंट, ये बनेगा। देखो कैलकुलेटिव हुआ कि नहीं, कैलकुलेटिव हुआ तो देखो डायरेक्ट निकालो अगर सिक्सटी थाउजेंड का, तो डायरेक्ट ये वैल्यू निकाल दो अब तो सेवन सिक्स टू फाइव, नीचे कितने जीरो चले जाएंगे, चार जीरो तो ये आ गए, और परसेंटेज के दो जीरो और आ गए, चार जीरो से तो ये चार जीरो कैंसिल आउट हो गए पूरे। फाइव से इसको कैंसिल आउट अगर हम करना चाहें, अगर हम इसको फाइव से कैंसिल आउट करना चाहें तो हो जाएगा कि नहीं, देखो ये दो बार जाएगा तो बीस बनेगा, पाँच से इसको करो तो तीन बार जाएगा, पाँच और तीन पंद्रह आ गया, ठीक है, देखिए पाँच से कैंसिल कर रहा है, पंद्रह हजार कितना लिखा हुआ है, एक लाख सत्तावन हजार के समथिंग कुछ लिखा हुआ है ये। तो इसको जब हम यहाँ पर लेकर आएंगे तो ये हमारा कितना बनेगा, तीस हजार के समथिंग कुछ बनेगा हमारा, तीस हजार से ऊपर कुछ बनेगा कि नहीं बताओ। ठीक है, तो देखो अब यहाँ पर ये थ्री आ गया, अब यहाँ पर फाइव से करो तो कितनी बार जाएगा, एक बार, कितना बचेगा दो, पांच बार जाएगा, दो बार जाएगा, पांच बार जाएगा। तो ये thirty one thousand five hundred twenty five आ गया। अब इसको सॉल्व करो, six into three one five two five divided by twenty. अगर मैं इसको कैंसिल करूं तो ये टेन बन जाएगा और ये हमारा थ्री बन जाएगा। इसको सॉल्व करो जब, ये हमारा कितना बनेगा, तीन और पांच पंद्रह, ऐसे करके ये बड़ा कैलकुलेटिव हो जाएगा, यानी कि इफेक्टिव रेट परसेंट हमको यहां पर नहीं जमा, यानी कि इफेक्टिव रेट परसेंट इस जगह पे आके हमारा गलत साबित हो गया, कैलकुलेटिव हो गया। ठीक है, बात समझ में आ गई इतनी आपको। तो इसका मतलब क्या हुआ, इफेक्टिव रेट परसेंट हमारा छोटी वैल्यू के लिए बड़ा आसान होता है। ठीक, चलो <clears throat> अब देखिए, अब ये हटा देते हैं, अब हम आपको ट्री मेथड समझाते हैं। देखो ट्री मेथड, ट्री मेथड हमारा क्या होगा, देखो तो ये हमारा होगा सिक्सटी थाउजेंड लिखा हुआ है, इसका पांच परसेंट सबसे पहले निकालो आप वन बाई ट्वेंटी से, ये कितना निकलेगा वन बाई ट्वेंटी से हमारा थ्री थाउजेंड। अगेन दूसरी साल वन बाई ट्वेंटी से कितना निकलेगा थ्री थाउजेंड, लेकिन इसके ऊपर वन बाई ट्वेंटी से कितना निकलेगा ये जीरो एक सौ पचास। थर्ड ईयर अगर देखें तो वन बाई ट्वेंटी से कितना निकलेगा ये सर थ्री थाउजेंड, लेकिन इनके ऊपर कितना निकलेगा, इसके ऊपर निकलेगा एक सौ पचास, इसके ऊपर एक सौ पचास और इसके ऊपर हमारा सेवन पॉइंट फाइव। Got it. इनको जोड़ दोगे तो हमारा सी आई निकल कर आ जाएगा तीन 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 कितना हो गया नौ हजार, एक सौ पचास एक सौ पचास एक सौ पचास कितना हो गया चार सौ पचास, चार सौ सत्तावन पॉइंट पांच। तो ये हमारा nine thousand plus four five seven point five, now it becomes nine four five seven point five, ये हमारा बनेगा, ये हमारा सी आई बनेगा। गॉट it. कोई समस्या हो तो बताओ। तो सबसे बढ़िया तरीका लगा कि नहीं ट्री मेथड आपको, कोड मेथड तो पढ़ाने का कोई मतलब ही नहीं है, यही ट्री मेथड का पार्ट ही कोड मेथड होता है। ठीक है, यही पार्ट हमारा कोड मेथड होता है। ठीक है, तो ये हमारा ट्री मेथड बढ़िया लगा आपको कि नहीं? ठीक है, चलो अब आगे बात कर लेते हैं हम इसकी, अब आगे और समझ में आएंगी चीजें हमको।
ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, चार साल का है। तो अब इसमें देखो, अब आपके अंदर थोड़ी सी घंटी बजने लगेगी। हमको पूछा है कि Radha invest an amount of rupees 18 lakh at compound rate of interest 10 percent per annum for period of four year. अगर चार साल के लिए अगर आप इसमें निकालने जाओगे इफेक्टिव रेट परसेंट तो टफ पड़ जाएगा, ठीक है। सबसे बढ़िया तरीका या तो ट्री मेथड लगा दो या सक्सेसिव मेथड लगा दो। तो सक्सेसिव लगा दें तो देखो सक्सेसिव मेथड कैसे होगा, वन एट दो जीरो एक दो तीन चार पाँच जीरो चार जीरो, ठीक है, ठीक है, एक लाख अस्सी हजार इंटू टेन परसेंट की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टेन, तो eleven upon ten, eleven upon ten, eleven upon ten, eleven upon ten, got it. एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, eighteen into one three one into eleven, तो एटीन इंटू, इसकी आपको ट्रिक बता चुके हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में देखिए, वन फोर फिर से सिक्स फोर वन, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लाई कर दो, एटीन इंटू वन कितना हो जाएगा, एट वन कैरी बचेगा, एटीन इंटू फोर कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में वन जोड़ दोगे तो सेवेंटी थ्री सेवन बचेगा। एटीन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा हमारा, तो एटीन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू में थर्टी सिक्स और जोड़ दो, नाइन्टी एट बनेगा। गॉट इट। देखिए सेवेंटी टू है और सेवेंटी टू में आप कितना जोड़ दो, थर्टी सिक्स और जोड़ दो, तो सेवेंटी एट में थर्टी सिक्स जोड़ दोगे तो कितना बन जाएगा, एक सौ आठ बनेगा ना, सीधा सीधा एक सौ आठ बनेगा। एक सौ आठ में सात जोड़ दो, क्योंकि अठारह इंटू चार यानी कि हमारा बहत्तर और तिहत्तर था, तो एक सौ आठ में सात जोड़ दो तो एक सौ पंद्रह बनेगा। अब कैरी कितना बचा, एक सौ पंद्रह का आपने कितना ले लिया, पंद्रह ग्यारह कैरी बचा, अठारह इंटू चार बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर में ग्यारह जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, एट्टी थ्री, थ्री आ गया, एट कैरी बचा, एटीन और एट कितना हो जाएगा हमारा, ट्वेंटी सिक्स, ये हमारा निकल के आ गया अमाउंट। अब मुझे तो सी आई चाहिए, तो सी आई इक्वल टू हमारा क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो अमाउंट हमारा कितना आ गया, two six three five three eight, और प्रिंसिपल हमारे पास कितना है, वन एट एक दो तीन चार, एट आ गया, थ्री आ गया, फाइव आ गया, थ्री आ गया, ट्वेंटी सिक्स में से एटीन चला जाएगा तो सर कितना बच जाएगा, ये बच जाएगा हमारा एट, एटी तो बचेगा, तो ये हमारा आ गया, ये निकल के आ गया सी आई। अब दूसरा तरीका हमारा क्या अच्छा होगा, वो होगा हमारा ट्री मेथड वाला। तो ट्री मेथड से देखिए इसको करते हैं।
वन एट चार। पहली बार हमारा कितना बनेगा? वन बाई टेन से, वन बाई टेन से पहली बार कितना बनेगा? वन एट तीन, अठारह हजार। तो अब देखो इसी में कोड मेथड कैसे लगता है, जैसे फोर ईयर है इसका कोड मेथड लगाना है तो देखो कैसे लगेगा, ऐसे ही तो लगेगा। फोर सिक्स फोर वन, इसका मतलब समझो अठारह हजार निकला, इसमें चार का मल्टीप्लाई कर दो प्लस, अब इस पे अगेन निकालो आप वन बाई टेन, ये कितना निकलेगा? One eight double zero, one eight double zero, इसमें फिर से सिक्स का multiply plus again one by ten कितना निकलेगा? One eight zero, one eight zero में अगेन फोर का मल्टीप्लाई और फिर एटीन में वन का मल्टीप्लाई। यही तो बना हमारा कोड मेथड, यही तो यहां सॉल्व होता है ट्री मेथड में। तो देखो अठारह इंटू चार कितना हो जाएगा? बहत्तर हजार, ठीक है। अब प्लस अठारह इंटू छह कितना हो जाएगा? अठारह इंटू छह one zero eight double zero plus अठारह इंटू चार कितना हो जाएगा? बहत्तर, सात सौ बीस प्लस अठारह। अब इसको जोड़ दो, ये हमारा इसमें अगर बहत्तर हजार में दस हजार और जोड़ देंगे तो बयासी हजार हो जाएगा। बयासी हजार में और यहां से आप दो सौ और ले लो तो तिरासी हजार हो जाएगा। तो यहां से कितना बचेगा? पांच सौ बीस यहां से बचा और अठारह पांच सौ अड़तीस बचा, तो eight three five three eight ये आंसर आ गया। ये वाला तरीका भी अच्छा है, ये तरीका भी अच्छा है। समझ में आ रही बात आपको, कोई समस्या आपको नहीं होगी। मैंने कोड मेथड लगा दिया फोर सिक्स फोर वन। देखिए ट्री मेथड और कोड मेथड तो सेम ही होते हैं, दोनों का मतलब एक ही होता है। ट्री मेथड और कोड मेथड का मतलब सेम होते हैं, ठीक है। समझ में आ गई चीजें आपको, कोई समस्या नहीं होगी यहां तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा। अब एक बात बताओ, अब 12.5% आ गया तो 12.5% पे अब हम यहां पर सक्सेसिव लगा सकते हैं, क्योंकि मुझसे कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा है तो सक्सेसिव भी लगा सकते हैं, ट्री मेथड भी लगा सकते हैं। लेकिन इफेक्टिव रेट मेथड अब हमारा फेल, इफेक्टिव रेट मेथड अब हमारा फेल हो गया, ठीक है। कोड मेथड तो ट्री मेथड ही होता है, ठीक है। अगेन मैं बार बार बोल रहा हूं वही चीज। तो देखो प्रिंसिपल कितना दिया गया है आपको, फाइव वन टू, रेट कितनी दी गई है 12.5%, का मतलब क्या होता है वन बाई एट। टाइम कितना दिया गया है थ्री ईयर। अब देखो तो सबसे पहले five one two triple zero into one by eight से seven by eight, seven by eight, seven by eight, पाँच सौ बारह खत्म हो गया। सेवन का क्यूब कितना होता है भाई, eight into eight into eight किया मेरा पाँच सौ बारह खत्म। Seven square seven square forty nine होता है और ये हमारा कितना होता है सेवन टू एट्टी नाइन और ट्रिपल जीरो। कोई समस्या? ओके, नाइन आएगा ना, नाइन, नाइन आएगा ऊपर, नाइन आएगा, नाइन आएगा, एक मिनट, नाइन आएगा भाई, एट में वन ऐड होगा तो नाइन ही तो आएगा, ठीक है। नाइन का क्यूब कितना होता है देखो, सेवन ट्वेंटी नाइन और ट्रिपल जीरो, तो ये हमारा अमाउंट बन गया। अब सी आई कितना बन जाएगा भाई, अगर मुझे सी आई निकालना है तो कितना बन जाएगा, तो ये बन जाएगा फाइव वन टू, यहां से इसको माइनस करना पड़ेगा ना इसमें से, five one two triple zero, तो ये कितना बनेगा triple zero nine two seven two one one seven two two, two one seven double zero, two one seven triple zero, ये हमारा बन गया सी आई। ये तो हो गया हमारा कौन सा सक्सेसिव मेथड। अब लगा देते हैं इसमें कोड मेथड या ट्री मेथड, बात तो एक ही है। देखो तीन साल की बात हो रही है ना, तो थ्री ईयर का कोड हमारा क्या होता है, थ्री थ्री वन। सबसे पहले यहां लिख दो इसको five one two triple zero, इसका वन बाई एट कितना बनेगा हमारा सिक्स फोर ट्रिपल जीरो, तो यहां रख दो three into six four triple zero plus इसका अगेन वन बाई एट कितना बनेगा एट ट्रिपल जीरो, यहां फिर से रख दो eight triple zero multiply by three plus again one by eight कितना बनेगा एक हजार, एक हजार यहां रख दो, ठीक है। अब देखो चौसठ इंटू तीन कितना हो जाएगा, तीन जीरो तो आ ही जाएंगे, चार, चार और तीन बारह, दो छह तीन अठारह और उन्नीस, ये आ गया एक लाख बानवे हजार आ गया, प्लस चौबीस हजार ये आ गया, प्लस एक हजार ये आ गया। अब देखो बड़े ध्यान से, चार हजार, दो हजार और एक हजार तो सात हजार लास्ट में बन जाएगा, बीस हजार इसमें जोड़ दोगे तो आप कितना बन जाएगा दो लाख सत्रह हजार, ये आंसर आ गया।
क्या आंसर आ गया कि नहीं बताओ। एक लाख नब्बे हजार में बीस हजार जोड़ोगे तो दो लाख दस हजार हो जाएगा, और फिर उसके बाद चार हजार, दो हजार, एक हजार जोड़ोगे तो दो लाख सत्रह हजार हमारा आंसर निकल कर आ जाएगा। यहां तक कोई समस्या आपको नहीं हो। समझ में आ गई चीजें? एकदम डिटेल समझा रहा हूं सब कुछ मैं आपको, एकदम डिटेल, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसको करने की कोशिश करिए। अब थोड़ी सी दिमाग की बत्ती आपकी जलेगी। Raviraj invested an amount of rupees four three two double zero at compound interest rate of sixteen point six six percent per annum for a period of three year. How much amount will Raviraj get after three year? इस बार अमाउंट दिया गया है और इस बार प्रिंसिपल पूछा गया है। अमाउंट दिया गया है, प्रिंसिपल पूछा गया है। तो देखो सक्सेसिव लगा देते हैं, सबसे बढ़िया तरीका। 16.66% का मतलब क्या होगा? वन अपॉन सिक्स होगा कि नहीं? Four three two double zero into, ये तो हमारे पास दिया है अमाउंट, तो ये कितना बनेगा हमारा प्रिंसिपल का सेवन बाई सिक्स, प्रिंसिपल का सेवन बाई सिक्स, प्रिंसिपल का सेवन बाई सिक्स। तीन साल की बात हो रही है ना, तो प्रिंसिपल बराबर कितना हो जाएगा four three two double zero into four three two double zero into six ऊपर चले जाएंगे, divided by seven into seven into seven. सात से इसको कैंसिल करो तो सात सेवन से ये कैंसिल हो पाएगा क्या? फोर थर्टी टू सेवन से कैंसिल होगा? नहीं हो रहा है कैंसिल, ये तो ये तो कैंसिल ही नहीं हो रहा। टू एट्टी नाइन आ रहा है, यानी कि हमारा पॉइंट में चला जाएगा आंसर, प्रिंसिपल हमारा पॉइंट में चला जाएगा। Okay okay okay, Rajiv invested amount of rupees four three two double zero, इतना इन्वेस्ट करता है और कितना अमाउंट वो पाएगा तीन साल के बाद ये बताना है भाई। उल्टा क्यों कर रहे हैं हम इसको, देख लीजिए, देखो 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 बड़े ध्यान से सुनो, क्वेश्चन थोड़ा सा गलत लैंग्वेज में पढ़ लिया मैंने, कोई समस्या नहीं। देखिए देखो ये तो वही मेथड हो गया, सिंपल सा मेथड हमारा, कुछ करना ही नहीं है भाई हमको। तो फोर रखो, three two double zero into seven by six, seven by six, सेवन बाई सिक्स, तीन बार हो रहा है ना, छः से कैंसिल करो, छः और सात बयालीस, छः और दो बारह, छः से कैंसिल करो, छः और दो, छः से कैंसिल करो, छः से दो बार गया, तो ये कितना हो गया दो सौ इंटू सेवन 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 यानी कि two eighty nine. Now it becomes two eighty nine का डबल कर दो भाई, कितना हो जाएगा, नौ और दो अठारह, आठ बनेगा, आठ दो सोलह सात बनेगा, दो दो चार और पाँच बनेगा, डबल जीरो। ये हमारा क्या निकल कर आ गया, आंसर निकल कर आ गया, यही हमारा अमाउंट है। ओके, इस क्वेश्चन को करिए अब आप जल्दी से। सीआई और एसआई का डिफरेंस निकालना है आपको, सीआई और एसआई का डिफरेंस आपको निकालना है, समझने की कोशिश करिए आप। देखो, If the compound interest on the certain sum of 3 year at the rate of 12.5% per annum is rupees 151.90, then find the CI and SI. यानी कि हमारे पास compound interest on the certain sum of 3 year at the rate of compound interest दिया गया है, ठीक है, और हमको प्रिंसिपल दिया नहीं गया, और सीआई और एसआई का डिफरेंस निकालना है। तो सबसे बढ़िया तरीका सुन लो आप बड़े ध्यान से, ट्री मेथड। अब सारे मेथड में से सब फेल हो गए, अब सिर्फ एक ही काम करेगा, ट्री मेथड। ये सबसे बेस्ट मेथड होता है, ये सबसे बेस्ट मेथड होता है ये, ठीक है। देखो सबसे पहले 12.5% इक्वल टू हमको पता होना चाहिए कितना होता है, वन बाई एट। अब समस्या आ गई कि प्रिंसिपल तो दिया ही नहीं गया, तो प्रिंसिपल अपने मन से मान लो। अब माने क्या, हमेशा याद रखना ऐसी वैल्यू माना करो जैसे 3 साल दिया गया है ना, तो नीचे वाला हमारा 3 बार कट जाए तो 8 का क्यूब ले लो, 8 का क्यूब हमारा कितना हो जाएगा 512। ये आपने प्रिंसिपल लेट कर लिया, लेट कर लिया प्रिंसिपल आपने कि नहीं बताओ। अब इस पे पहली साल हमारा वन बाई एट से कितना बनेगा, पहली साल 64 बनेगा, दूसरी साल वन बाई एट से कितना बनेगा 64 बनेगा, लेकिन इस पे कितना बनेगा वन बाई एट से 8 बनेगा। तीसरी साल वन बाई एट से कितना बनेगा हमारा 64 बनेगा, लेकिन इन दोनों पर कितना बनेगा 8 बनेगा, और ये भी 8 बनेगा और ये 1 बनेगा। गॉट इट, यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होगी। अब देखिए बड़े ध्यान से सुनिएगा, उसने मुझे दिया क्या है, मुझे उसने दिया है सी आई। सी आई कितना होगा इसमें देखो 64 64 64 कितना हो जाएगा 6 6 6 18, 4 4 4 12, 18 और 12 192 आ गया, 8 200 आ गया, 200 8 8 और 1 217, ये दिया है, यही तो होगा, करके देख लो आप, यही होगा ना।
कोई समस्या नहीं, फिर से देख लो, छः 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 अठारह, चार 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 बारह, वन नाइन्टी टू आ गया, एट टू हंड्रेड आ गया, आठ आठ और एक दो सौ सत्रह। इसकी वैल्यू मुझे दी गई है कितनी, one fifty one point nine zero. अच्छा डिफरेंस निकालना है, डिफरेंस कितना बनेगा, देखो अब बड़े ध्यान से सुनना यहां पर, ये जो वैल्यू होती है ना यहां से यहां तक पूरी, ये ये तो सी आई होगी। अच्छा ये जो वैल्यू होती है ना यहां से यहां तक, ये वाली, दूसरे कलर से समझाते हैं आपको, देखो ये वाली वैल्यू, ये सिंपल, इसमें कोई इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट नहीं चलता, ये ऐसा ही होती है। तो बड़े वाले में से छोटा हटा देंगे तो नीचे वाला बचेगा कौन सा, दूसरे कलर से समझो, ये ये क्या होगा, सी आई और एस आई का डिफरेंस। इसीलिए ट्री मेथड सबसे बढ़िया मेथड है, सब कुछ निकल आता है। तो ये कितना दिया है, आठ आठ सोलह आठ तीन चौबीस, यानी कि पच्चीस की वैल्यू आपको निकालनी है। अब देखना बड़े ध्यान से सुनना, इधर सॉल्व कर देते हैं इस साइड को, है ना। तो टू वन सेवन की वैल्यू आपके पास कितनी दी गई है, one five one point nine zero रुपए दिए गए हैं। तो वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one five one point nine zero divided by two one seven, तो ट्वेंटी फाइव की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one five one point nine zero divided by two one seven into twenty five. Point हटेगा तो डबल जीरो नीचे आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। तो ये कितना बचेगा सॉल्व होने के बाद, ये बचेगा one five one nine divided by two one seven into two five zero. अब इसको सॉल्व करते हैं। देखो सबसे पहले आप ये देखो, ये हमारा कितने से कैंसिल हो जाएगा, सेवन से हो जाएगा, सात और दो चौदह आ रहा है, एक बचेगा यहां से, ग्यारह हो गया, सात हो रहा है, सात से इसको करो, सात और तीन इक्कीस और इकतीस, सात और दो चौदह, एक, सात और सात उनचास, ये आ गया, तीन से ये सात बार चला गया, तो हमारा आ गया सेवन इंटू टू फिफ्टी, और सेवन इंटू टू फिफ्टी हमारा कितना बनेगा, पच्चीस इंटू सात हमारा कितना बनेगा, वन सेवेंटी फाइव जीरो, क्योंकि सत्रह सौ पचास इसका आंसर निकल कर आ गया एकदम करेक्ट। सत्रह सौ पचास हमारा इसका एकदम करेक्ट आंसर निकल कर आ गया। सबसे बेस्ट मेथड मैंने आपको समझाया है ट्री मेथड, ठीक है।
समझ में आ गई बात आपको, कोई समस्या नहीं होगी यहाँ तक, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में समझते हैं। देखिए ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इसको करने की आप कोशिश करिए, जरा इसको करिए आप लोग, बड़े ध्यान से करिए, है ना। दो मिनट मैं पानी पी लूं, तब तक आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। देखिए ये क्वेश्चन है, आप लोगों ने किया होगा, कमेंट में आंसर भी आप लोगों ने दिया होगा, उम्मीद है मुझे पूरी। देखो मैं देखूँगा, compounded interest on a certain sum of 3 year at 16.66% per annum is rupees 5080। Compound interest आपको दिया गया है सर्टेन सम पे। Then find CI of 3 year in how much greater than the simple interest at the same rate of, वही आ गया डिफरेंस, ठीक है। इस बार सीआई आपको दिया गया है, अभी जो क्वेश्चन किया था सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। 16.66% की बात हो रही है, तो देखो इसका मतलब सबसे पहले आप लिखो वन बाई सिक्स, तीन साल की बात हो रही है तो प्रिंसिपल को आप क्या लेट कर लो 216। पहली साल हमारा वन बाई सिक्स से कितना बनेगा 36, दूसरी साल वन बाई सिक्स से कितना बनेगा 36। लेकिन यहाँ तक तो चीज़ें सही चल रही हैं, लेकिन अब इसके ऊपर भी तो बनेगा वन बाई सिक्स से, ये कितना बनेगा 6। अब तीसरे साल हमारा यहाँ पर देखो आप थर्ड ईयर, ये भी हम रेड से ही कर देते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये दूसरा साल है, ठीक है, 36। ये अब दूसरा कलर लेके आपको तीसरे साल का समझाने की कोशिश करते हैं हम। देखिए तो वन बाई सिक्स से थर्ड ईयर आपका कितना बनेगा, थर्टी सिक्स तो यहाँ बनना ही बनना है, लेकिन इसके ऊपर, इसके ऊपर, इसके ऊपर हमारा बनेगा सिक्स, सिक्स और वन। ये चीज़ समझ में आ गई। अब समझाने की आपको जरूरत नहीं है। सी आई हमारा कितना होगा डायरेक्ट thirty six, thirty six, thirty six हमारा कितना बनेगा, थ्री थ्री थ्री, नाइन्टी हो जाएगा और सिक्स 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 एटीन हो जाएगा। तो वन जीरो एट बनेगा। वन जीरो एट में सिक्स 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 एटीन जोड़ दो, वन जीरो एट में एटीन जोड़ दोगे तो आपका कितना बनेगा वन ट्वेंटी सिक्स और one twenty seven. One twenty seven की वैल्यू आपको दी गई है कितनी, फाइव जीरो एट जीरो। आपको निकालना डिफरेंस है तो डिफरेंस हमारा कौन सा बन जाएगा, ये वाला, छः अठारह उन्नीस, उन्नीस की वैल्यू हमको निकालनी है। तो five zero eight zero divided by one twenty seven into nineteen, got it. One twenty seven से कितनी बार कैंसिल आउट हो सकता है क्या ये? आ, तो देखो सात से ये हो जाएगा क्या, नहीं होगा। कितने से कैंसिल होगा, वन ट्वेंटी, नाइनटीन से one twenty seven cancel out हो जाएगा क्या? वन ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है आपके सामने और ऊपर फाइव जीरो एट जीरो ही है ना, हाँ फाइव जीरो एट जीरो। इसको एक बार सम करो, three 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 हमारा कितना बन जाएगा नाइन्टी और six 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 eighteen, one zero eight बन गया। वन जीरो एट में अगर हम सिक्स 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 एटीन जोड़ देंगे तो हमारा कितना बन जाएगा one zero eight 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 sixteen और वन ट्वेंटी सिक्स और वन ट्वेंटी सेवन, इतना ही बनेगा, ठीक है। अब फाइव जीरो एट जीरो में आपको, आपको इसको सॉल्व करना है, तो ये हमारा सॉल्व होके कितना बनेगा, ये बनेगा सेवन सिक्सटी, ठीक है। कैसे बनेगा देखो, बड़े ध्यान से सुनिएगा आप लोग, बड़े ध्यान से सुनिएगा। ये हमारा अगर हम फाइव जीरो एट जीरो में से वन टू सेवन को अगर हम डिवाइड करें फाइव जीरो एट जीरो से, तो ये वन ट्वेंटी सेवन जो हमारा डिवाइड होगा ना, चार बार चला जाएगा ये, सात और चार अट्ठाईस, बारह पाँच, बारह चार अड़तालीस, तो ये फोर्टी बनेगा, फोर टाइम चला जाएगा, तो ये हमारा बनेगा forty into nineteen, forty into nineteen बनेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई यहाँ तक, कोई समस्या आपको यहाँ तक नहीं होगी। यानी कि ये हमारा कितना निकल कर आएगा, फोर्टी निकल कर आएगा, और फोर्टी में हम नाइन्टी का करेंगे मल्टीप्लाई तो ये हमारा कितना बन जाएगा सेवन सिक्सटी। तो ऑप्शन हमारा कौन सा, सी वाला एकदम करेक्ट हो गया। सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गई बातें आपको, कोई समस्या यहाँ तक नहीं हो।
इन क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास हमारी होगी, उसमें हम इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस पढ़ेंगे, उनको हम नेक्स्ट क्लास में समझने की कोशिश करेंगे। ओके, अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का ख्याल रखिएगा और घर पे ही रहिएगा और पढ़ाई करिएगा, ठीक है। कभी, क्योंकि अभी कोरोना आपका खत्म नहीं हुआ है। ओके, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।